Hello everyone, welcome to IFAS। तो आज फिर से एक बार मैं आप लोगों के साथ जुड़ गया Day 69 का जो क्वेश्चन था उसका वीडियो सोल्यूशन लेकर आप लोगों के साथ। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों ने इस टेस्ट में पार्टिसिपेट किया होगा, वेबसाइट पर गए होंगे IFAS के ऐप में, वहां पर जाकर टेस्ट आपने पार्टिसिपेट किया होगा। अगर आपने टेस्ट में पार्टिसिपेट नहीं किया तो प्लीज़ इस वीडियो को मत देखिए, आपको फ़ायदा नहीं होगा। क्योंकि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर IIT JAM स्टूडेंट के लिए एक 100 डेज़ का चैलेंज लेकर आए हैं, जहाँ पर डेली हम आपके साथ 5 क्वेश्चन देते हैं। सुबह 8:30 बजे आपको 5 क्वेश्चन मिल जाएगा टेस्ट के फॉर्मेट में, IFAS के ऐप में कैसे मिलेगा बताता हूँ, और उसका वीडियो सोल्यूशन अगले दिन सुबह 8:30 बजे हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाता है। तो डेली आपको क्या करना है, सिर्फ आपका 10 मिनट देना है। 10 मिनट में आप उस टेस्ट को दीजिए, 5 क्वेश्चन आपको मिलेंगे और वो 5 क्वेश्चन IIT JAM exam के लेवल के होंगे। मतलब 100 डेज चैलेंज में जो 100 दिनों का आप लोगों के लिए हमने चैलेंज लिया था, तो 100 दिन में आप लोगों को हम लोग 500 क्वेश्चन देने वाले हैं। और इस 500 क्वेश्चन में जो क्वेश्चन है एग्जाम के लेवल के क्वेश्चन है, और इस बात की गारंटी है कि यहाँ से अगर आप इन 500 क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो IIT JAM में 35 से 40 मार्क के क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में ऐसे मिलेंगे जो इन 500 क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट से मिलते जुलते होंगे। मतलब ये जो 100 डेज चैलेंज है डेफिनेटली आप लोगों के लिए बहुत फायदा करेगा। अगर आप लोग इस टेस्ट में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, इस चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं किए हैं, तो आप मान के चलिए बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं जिनको नहीं पता है कि टेस्ट आपको कहां पर मिलेगा, तो देखिए सबसे पहले आप प्ले स्टोर से IFAS का ऐप डाउनलोड करिए, अपने आप को रजिस्टर करिए। रजिस्टर करते वक्त एग्जाम पूछा जाएगा तो आप लोग IIT JAM maths सेलेक्ट करिए। तो चलिए अगर मान लीजिए आप लोगों ने एग्जाम सेलेक्ट कर लिया तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ। तो मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है, तो ये IFAS की वेबसाइट है। तो यहाँ पर आप लोग पहले लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद मैं एग्जाम सेलेक्ट कर लेता हूँ। एग्जाम में मैं मैथमेटिक्स सेलेक्ट करता हूँ। मैथमेटिक्स में आपको कहाँ पर जाना है, लर्न फ्री में। लर्न फ्री में आप आ जाइए ऑनलाइन टेस्ट में, स्कॉलरशिप टेस्ट देखिए Day 59, Day 60, ऐसे आपको 100 डेज का यहाँ पर मिलेगा। 7 8 हर दिन का टेस्ट यहाँ पर मिलेगा। हर टेस्ट में 5 क्वेश्चन है और उनको सॉल्व करने के लिए आप लोगों को 20 मिनट का दिया गया है। तो ऐसे टोटल आपको 100 टेस्ट मिलेंगे। अगर आप लोग IIT JAM exam 2025 को टारगेट कर रहे हो तो आप सभी लोगों को इस टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहिए और इसका वीडियो सोल्यूशन आपको हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा उसी डे के नाम पर। तो अगर आप लोग अभी तक इस टेस्ट सीरीज में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं तो करिए। कब करेंगे? अब IIT JAM exam में बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा है। अगर आप सो रहे हो तो इसका मतलब ये है कि आईआईटी की सीट कोई और स्टूडेंट लेकर जाएगा। आप सोते रहिए, अगर आपको नहीं मतलब है तो सोते रहिए, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ जो Day 69 था उसके क्वेश्चन का आंसर या उन क्वेश्चन को हमें कैसे सॉल्व करना चाहिए था, कैसे अप्रोच करना चाहिए, उस पर हम लोग चर्चा करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमें दिया गया, सपोज एक मैट्रिक्स दिया गया has certain complex number lambda. Lambda एक नॉन जीरो नंबर है जो इस मैट्रिक्स का आइगन वैल्यू है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स नंबर है कोई भी, बट नॉन जीरो है। और उसके साथ हमसे पूछा जा रहा है, चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से कौन सा इस मैट्रिक्स का एक आइगन वैल्यू बनेगा।
अब देखो, अब यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट यूज होता है। कॉन्सेप्ट क्या होता है, सपोज आपको एक मैट्रिक्स दिया जाता है ना, इसमें पहले रो में जितने भी एलिमेंट थे मान लीजिए उनको ऐड करने पर ए मिला, सेकेंड रो में भी सारे एलिमेंट को ऐड करने पर ए मिला, इसी तरह हर एक रो के सारे एलिमेंट को अगर ऐड करने पर ए मिलता है तो उस केस में ए जो है ना इस मैट्रिक्स का एक आइगन वैल्यू बनता है। तो इसी रिजल्ट को हम लोग यहाँ पर अप्लाई करेंगे, है ना। तो यहाँ पर देखिए sum of each row, A के किसी भी रो को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, sum of each row of A, A के किसी भी रो को ऐड करने पर हमें कितना मिल रहा है, ये आपको मिल रहा है जीरो। इसका मतलब जीरो के आइगन वैल्यू हो जाएगा, zero is an eigen value of A. तो इस मैट्रिक्स का एक आइगन वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स, इसके पास तीन आइगन वैल्यू होंगे, एक तो जीरो है, दूसरा लैम्बडा है, तो तीसरा क्या होगा, तीसरा हम लोग अज्यूम कर लेते हैं एक्स है, है ना। तो यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं let x zero and lambda are eigen values of A. A आपका सपोज ए के आइगन वैल्यूज हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए किसी भी रो को आ, इस, इसका ट्रेस कितना है, इसका ट्रेस अगर आप देखेंगे मैट्रिक्स का जो ट्रेस होता है उसके आइगन वैल्यूज के सम के बराबर होता है, सम ऑफ आइगन वैल्यूज। इसके आइगन वैल्यूज को अगर आप ऐड करेंगे तो मैट्रिक्स का ट्रेस मिलेगा, ठीक है। तो मैट्रिक्स का ट्रेस हमें कितना है, ट्वेंटी मिला है ना। ऐड करके देख लीजिए डायगोनल वाले एलिमेंट को, और eigen values x plus zero plus lambda, तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आएगी, x की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी माइनस लैम्बडा। तो कहने का मतलब ये है इस मैट्रिक्स का अगर एक आइगन वैल्यू तो जीरो है, अगर दूसरा आइगन वैल्यू लैम्बडा है तो तीसरा ट्वेंटी माइनस लैम्बडा बनेगा। तो ऑप्शंस अगर आप देखोगे तो थर्ड ऑप्शन जो है आपका ट्वेंटी माइनस लैम्बडा है, तो इस क्वेश्चन के लिए ट्वेंटी माइनस लैम्बडा आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमें दिया है ए थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है विथ रियल एंट्रीज, जहां पर डिटर्मिनेंट सिक्स है और ट्रेस जीरो है। मान लीजिए अगर डिटर्मिनेंट सिक्स है, डिटर्मिनेंट मतलब किसके इक्वल होगा, आइगन वैल्यूज के प्रोडक्ट के इक्वल होगा, प्रोडक्ट ऑफ आइगन वैल्यूज। अगर इस मैट्रिक्स के मैं आइगन वैल्यूज को मल्टीप्लाई करूँ तो मुझे कितना मिलना चाहिए, सिक्स मिलना चाहिए। तो ऑप्शन देख लो, इसको मल्टीप्लाई किया पहले वाले में माइनस सिक्स ए नहीं होगा, इसको मल्टीप्लाई किया सिक्स ए हो सकता है, जरूरी नहीं कि हो, इसको मल्टीप्लाई किया माइनस सिक्स ए नहीं होगा, इसको मल्टीप्लाई किया सिक्स ए भी हो सकता है, मतलब बी और डी में से कोई एक करेक्ट होगा। अब आ जाते हैं नेक्स्ट, हम हमें ट्रेस भी दिया गया, इस मैट्रिक्स का ट्रेस जीरो है, मतलब आइगन वैल्यूज जो भी होंगे उनको ऐड करने पर हमें जीरो मिलना चाहिए। तो ये एक्चुअली हमें क्या दिया गया, सम ऑफ आइगन वैल्यूज। तो आइगन वैल्यूज का एडिशन हमें क्या मिलना चाहिए, जीरो मिलना चाहिए। तो आइगन वैल्यूज देखिए इसको ऐड किया जीरो नहीं हुआ, ये नहीं होगा, तो इसी को ऐड लास्ट वाला जो है ऐड करने पर जीरो मिला, तो एक ही ऑप्शन हमारा बचा है। तो फिर इसका मतलब यही ऑप्शन आपका क्या होगा, इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब हमें नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया एफ ऑफ एक्स जो है इस मैट्रिक्स ए का मिनिमल पॉलिनॉमियल है, तो हमें एफ ऑफ ए का रैंक बताना है। ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो इस मैट्रिक्स के मिनिमल पॉलिनॉमियल को इन्होंने, हम नॉर्मली ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, इन्होंने एफ ऑफ एक्स लिखा है। मिनिमल पॉलिनॉमियल का मतलब क्या होता है, सबसे छोटे डिग्री का, लोएस्ट डिग्री का पॉलिनॉमियल जिसे मैट्रिक्स सेटिस्फाई करता है उसे हम क्या कहते हैं, मिनिमल पॉलिनॉमियल कहते हैं ना। तो इसका मतलब हमारा मैट्रिक्स इसको सेटिस्फाई करेगा। एम ए ए अगर आप निकालोगे, मतलब एक्स की जगह पे ए रखोगे, एफ ऑफ ए आपको जीरो मिलेगा। F of A zero matrix है, तो जीरो मैट्रिक्स का रैंक कितना होता है, हमसे एफ ऑफ ए का रैंक पूछा गया, जीरो मैट्रिक्स का रैंक जीरो होता है, तो थर्ड वाला आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते, बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों को बता देता हूं कि अगर आप लोग IIT JAM exam के लिए प्रिपेयर करें तो linear algebra exam point of view से काफी इंपॉर्टेंट है। लीनियर अलजेब्रा में 20 से 22 मार्क के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हमने आप लोगों के लिए complete linear algebra according to IIT JAM syllabus बिल्कुल फ्री कर दिया। पूरा लेक्चर सीरीज आप लोगों के लिए फ्री कर दिया है, जो कि आपको IFAS कैप में मिल जाएगा। अगर आप लोग IIT JAM में 16-17 मार्क एक्स्ट्रा लाना चाहते हैं तो इस लीनियर अलजेब्रा के लेक्चर को देखकर आप लोग आसानी से ला सकते हैं। तो चलिए बताता हूँ, यहाँ पर इस लेक्चर में आपको टोटल 50 आवर्स के लेक्चर लगभग मिलेंगे। 50 घंटे के लेक्चर आप लोगों के लिए हमने फ्री किए हैं, जहां पर आपको 24 लेक्चर्स मिलेंगे। हर एक लेक्चर लगभग दो-दो घंटे का है और हर लेक्चर के बाद उससे रिलेटेड 10 क्वेश्चन का आपको टेस्ट मिलेगा, मतलब टोटल 24 टेस्ट मिलेंगे 10-10 क्वेश्चन के, 240 क्वेश्चन का अलग से टेस्ट मिलेगा आपको यहाँ पर, और हर लेक्चर का पीडीएफ भी आपको दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के लिए IFAS कैप में बिल्कुल फ्री मिलेगा। अगर आप लोगों ने अभी तक लीनियर अलजेब्रा का लेक्चर नहीं देखा तो जाइए और देखिए। और इसको आपको कहाँ पर मिल जाएगा, IFAS कैप में। IFAS कैप डाउनलोड करो, अपने आप को रजिस्टर करो, एग्जाम पूछा जाएगा तो आप लोग IIT JAM mathematics select करना, ठीक है, वहां पर आपको मिलेगा। फिर भी अगर कोई दिक्कत होती है ना ढूंढने में, तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को आप देख सकते हो, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब हमें दिया है J one zero one cross one zero one का matrix will with all entries equal to one, ठीक है। तो जे माइनस आई का डिटर्मिनेंट, तो इससे पहले ना एक रिजल्ट हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, कांस्टेंट मैट्रिक्स से रिलेटेड रिजल्ट। अगर ये रिजल्ट आपको पता है तो फिर एक क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। सपोज आपको एक मैट्रिक्स दिया जाता है ए इज इक्वल टू, जिसके एंट्रीज, सारे एंट्रीज ना कोई एक ही फिक्स नंबर है, से सी है, कोई भी एक ही फिक्स नंबर है। सपोज हमने क्या ले लिया, सी ले लिया, एन क्रॉस एन का मैट्रिक्स है, इसके सारे एंट्रीज से सी है। तो उस केस में हम लोग क्या कह सकते हैं, इसका जो कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनॉमियल मिलेगा, कांस्टेंट मैट्रिक्स का characteristic polynomial x to the power n minus one x minus n into c होता है। यहाँ पर एन मैट्रिक्स का ऑर्डर है, सी आपका कांस्टेंट है, इसका यूज कर सकते हो। तो आपका ये जो मैट्रिक्स जे दिया गया है उसकी सारे एंट्रीज वन है, सारे एंट्रीज इसकी वन है, और इसका ऑर्डर कितना दिया गया है, इसका ऑर्डर आपको दिया गया है one zero one into one zero one. तो यहाँ पर अगर मैं ऑर्डर की बात करूँ वन जीरो वन है और सारे कांस्टेंट क्या है, वन है यहाँ पर। तो आ जाते हैं, तो इसका कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा, x to the power n minus one x minus n C constant matrix का हम यहाँ पर रिजल्ट लगाएंगे, है ना। तो ये आपको क्या मिल जाएगा, x to the power hundred हो जाएगा और x minus one zero one हो जाएगा। तो ए के आइगन वैल्यूज क्या होंगे, तो यहाँ पर आप बता सकते हैं eigen values of A are, A के आइगन वैल्यूज आपको क्या मिलेंगे, ए के आइगन वैल्यूज आपको जीरो जीरो हंड्रेड टाइम्स और एक बार वन जीरो वन मिलेगा। तो सिमिलरली अगर आपसे कहा जाए ए की जगह पे हम जे लिख लेते हैं क्योंकि हमारा मैट्रिक्स जे है ना, तो जे लिख लेते हैं। तो जे माइनस आई के आइगन वैल्यू क्या होंगे, इसके eigen value zero minus one minus one minus one hundred times minus one और एक बार वन जीरो वन माइनस वन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, हंड्रेड मिलेगा। तो ये कितनी बार आया, हंड्रेड टाइम्स आया है, हंड्रेड टाइम। हमें क्या चाहिए, डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट किसके इक्वल होता है, अगर मैं आइगन वैल्यूज का प्रोडक्ट ले लूँ, सारे आइगन वैल्यूज को मल्टीप्लाई कर दूँ तो मुझे डिटर्मिनेंट मिल जाएगा। तो आप कह सकते हो determinant is equal to product of eigen values, product of eigen values. अगर मैं आइगन वैल्यूज को मल्टीप्लाई करूँ तो मुझे डिटर्मिनेंट मिल जाएगा। तो eigen values minus one hundred times आया है और एक बार आपका हंड्रेड आया है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको कांस्टेंट मैट्रिक्स का रिजल्ट पता है तो इसे आसानी से सॉल्व कर सकते हो और ऐसे क्वेश्चन IIT JAM exam में पूछे जा सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन आता है, let A be a five cross five matrix with real entries such that sum of entries in each row of A is one, then sum of all the entries in A cube is. अब देखो इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व कर सकते हो, जैसे कि सपोज आपको एक मैट्रिक्स दिया गया है ना, एक जस्ट आपको इस रिजल्ट का हम यूज करेंगे। इसमें किसी भी रो, पहला रो, दूसरा रो, उसी तरह हर एक रो को ऐड करने पर, मान लीजिए ए फर्स्ट रो है, सेकेंड रो है, लास्ट रो है, किसी भी रो को अगर आप ऐड करते हैं ना, कोई एक मान लीजिए से एक पर्टिकुलर नंबर ए, पहले रो के ऐड करने पर ए मिला, सेकेंड रो को, थर्ड रो को, हर एक रो को अगर ऐड करने पर ए मिलता है ना, तो उस केस में A to the power N जो मैट्रिक्स होता है उसमें ना किसी भी रो के एलिमेंट को अगर आप ऐड करेंगे तो आपको A to the power N मिलेगा, इसको भी ऐड करने पर A to the power N मिलेगा, इसी तरह हर एक रो के एलिमेंट को ऐड करने पर A to the power N मिलेगा। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम इस रिजल्ट का यूज करेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सम ऑफ ईच रो क्या दिया गया है, sum of entries in each row, in each row of A, A के किसी भी रो को ऐड करने पर हमें क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है। तो अब हमें ना ए क्यूब में देखना है, तो ए क्यूब के किसी भी रो को अगर मैं ऐड करूँ तो मुझे क्या मिलेगा, वन का क्यूब मतलब वन मिल जाएगा। बट हमसे पूछा गया है sum of all the entries. A cube में, ए क्यूब एक फाइव क्रॉस फाइव का मैट्रिक्स है और उसके सारे एलिमेंट का एडिशन पूछा जा रहा है। पहले रो का एडिशन पता है, दूसरे का, तीसरे का, चौथे का, पांचवे का हमें पता है। तो sum of all the entries क्या हो जाएगा, फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, sum of all entries, Sum of all entries of A cube, एक पांच रो हैं, हर एक रो का एडिशन वन आ रहा है तो एक्चुअली फाइव आ जाएगा, तो सी वाला ऑप्शन आपका इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये ये था Day 69 के क्वेश्चन का आंसर। और आप लोगों को बता दूं, IIT JAM exam के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप रिकॉर्डेड लेक्चर देखना चाहते हैं, रैंकर्स की स्ट्रेटेजी जानना चाहते हो, नए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना चाहते हो, भी एग्जाम लेवल क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करना चाहते हो, टीचर हैंडआउट चाहते हो, previous year question paper download करना चाहते हो, मॉक टेस्ट देना चाहते हो, टॉपिक वाइज टेस्ट देना चाहते हो, स्कॉलरशिप टेस्ट देना चाहते हो, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को IFAS के ऐप में फ्री में मिल जाएंगी। इसके लिए आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है। उसके साथ साथ कंप्लीट लीनियर अलजेब्रा का लेक्चर सीरीज भी आपको मिल जाएगा। तो सिंपली आप क्या करें, प्ले स्टोर से IFAS का ऐप डाउनलोड करें और अपने आप को रजिस्टर करें। रजिस्टर करते वक्त आपसे एग्जाम पूछा जाएगा, आपको exam IIT JAM mathematics select करना है। तो चलिए आज के सेशन में इतना ही, कल फिर एक बार हम लोग सेम टाइम पर जुड़ेंगे Day 70 के क्वेश्चन का आंसर लेकर। चलिए, थैंक यू।